नमस्कार प्रिय बच्चों, आज मैं आपके सामने Sankalp Kavita प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। यह कविता Ramnaresh Tripathi जी ने लिखी है और मैं इसकी Vyakhya आपके सामने रखूँगा। है चाह यही संकल्प यही, हम कुछ करके दिखलाएँगे, विद्यालय में शिक्षा पाकर हम आगे बढ़ते जाएँगे। है चाह यही संकल्प यही, हम कुछ करके दिखलाएँगे, विद्यालय में शिक्षा पाकर हम आगे बढ़ते जाएँगे। इन पंक्तियों में Ramnaresh Tripathi जी ने कहा है कि हम बच्चों की ये इच्छा है। चाह का अर्थ होता है इच्छा। तो हम बच्चे, बच्चों की ये इच्छा है और हम ये संकल्प करते हैं। संकल्प का क्या अर्थ होता है बच्चों? संकल्प का अर्थ होता है प्रण या प्रतिज्ञा। तो हम बच्चे यह इच्छा करते हैं और यह संकल्प करते हैं, यह प्रतिज्ञा करते हैं, यह प्रण लेते हैं, अपने आप से ये प्रण करते हैं कि हम कुछ करके दिखाएँगे। और हम कैसे करके दिखाएँगे? हम विद्यालय में जाएँगे, वहाँ पर शिक्षित होंगे और आगे बढ़ते जाएँगे। तो इन पंक्तियों में कवि यह कहना चाहता है कि हम बच्चे यह इच्छा करते हैं और यह प्रण लेते हैं कि हम शिक्षित नागरिक बनकर अपने देश के लिए कुछ महत्वपूर्ण कार्य करेंगे और अपने देश को विकास विकसित बनाएँगे और उन्नति के रास्ते रास्ते पे ले जाएँगे। जो लोग गरीब निराश्रित हैं, जिन पर ना किसी की छाया है, हम उनको गले लगाएँगे, हम उन पर सुख बरसाएँगे। इन पंक्तियों में कवि यह कहना चाहता है कि जो लोग गरीब हैं और निराश्रित हैं, निराश्रित का अर्थ है जिनका कोई आश्रय ना हो, जिनका कोई घर ना हो। तो जो लोग गरीब हैं, जिनके पास रहने के लिए कोई घर नहीं है और जिन पर किसी की छाया नहीं है। किसी की छाया का ना होने का क्या अर्थ है बच्चों? बच्चों, इसका अर्थ है कि वह लोग जिनका कोई मदद नहीं करता, जिनकी कोई सहायता नहीं करता, जिनका कोई सहारा नहीं है, हम ऐसे लोगों को गले लगाएँगे।
गले लगाने का अर्थ है हम ऐसे लोगों को जिनके पास जो गरीब हैं, जिनके पास कुछ रहने के लिए नहीं है और जिनका कोई सहारा नहीं है, हम ऐसे लोगों को के साथ भेदभाव नहीं करेंगे। गले लगाने का मतलब है कि ऐसे लोगों के साथ भेदभाव ना करना और हम उन पर सुख बरसाएँगे। इसका अर्थ है कि हम उनकी मदद कर कर उनके जीवन को खुशी से भर देंगे। जो लोग अंधेरे घर में हैं, जो लटके हुए अधर में हैं, उनके घर आँगन में दिप दिप उद्यम का दीप जलाएँगे। इन पंक्तियों में Ramnaresh Tripathi जी कहना चाहते हैं कि जो लोग अंधेरे घरों में रहते हैं, क्या ये अर्थ है कि जिनके घर में अंधेरा है? नहीं नहीं बच्चों, इसका अर्थ ये नहीं है। कवि यहाँ पर कहना चाहता है कि जो लोग अज्ञानता के अंधेरे में डूबे हुए हैं, जो लोग शिक्षित नहीं हैं, हम जो लोग लटके हुए अधर में हैं। इसका क्या मतलब हुआ बच्चों? अधर का मतलब होता है आधे रास्ता। उदाहरण से समझाता हूँ बच्चों आपको। मान लो आप एक नाव में हो और आपको झील पार करनी है। जो नाव का नाविक आपको आधे रास्ते में ले जाता है और वहाँ से आपको अकेला छोड़ देता है। अब क्या होगा? अब आपको समझ नहीं आएगा कि आगे क्या करना है। तो इसी तरह जो लोग अज्ञानता के अंधेरों, अंधेरे में डूबे हुए हैं और उनको यह समझ नहीं आ रहा कि उनको आगे जीवन में क्या करना है, हम उनके घर आँगन में दिप दिप उद्यम का दीप जलाएँगे। तो बच्चों, दिप दिप का अर्थ होता है कोने कोने में, उद्यम का अर्थ होता है मेहनत। तो इन पंक्तियों का अर्थ है कि हम ऐसे लोग जो अज्ञानता के अंधेरे में डूबे हुए हैं और जिनको आगे जीवन में क्या करना है यह समझ ही नहीं आ रहा कि आगे जीवन में क्या करना है, तो हम ऐसे लोगों के जीवन के जीवन के ऐसे लोगों के जीवन के कोने-कोने में मेहनत का दीप जलाएँगे, अर्थात उनको अर्थात उनको मेहनत करने के लिए प्रेरित करेंगे। जो लोग हार कर बैठे हैं, उम्मीद मार कर बैठे हैं, हम उनके बुझे चिरागों में फिर से नवज्योत जलाएँगे। तो बच्चों, इन पंक्तियों में कवि Ramnaresh Tripathi जी यह कहना चाहते हैं कि जो लोग हिम्मत हार कर बैठे हैं, जो लोग हिम्मत हार गए हैं और उन्होंने ये मान लिया है कि अच्छे जीवन की उम्मीद नहीं है, उन्होंने अच्छे जीवन की उम्मीद छोड़ दी है, हम ऐसे बच्चों के तो बच्चों, जो लोग हिम्मत हार गए हैं, जो जिन लोगों ने अच्छे जीवन की उम्मीद छोड़ दी है, हम लोग उनके बुझे चिरागों में एक नई ज्योति जलाएँगे। यहाँ पर बुझे चिरागों का अर्थ है क्या? चिराग होता है दिया, और जो चिराग बुझ जाता है, जो दिया बुझ गया है, उनकी जो बाती है उनमें हम एक नई ज्योति जलाएँगे। तो यहाँ पर इन आखिरी दो पंक्तियों का अर्थ है कि जो लोग हिम्मत हार गए हैं, जिन लोगों ने अच्छे जीवन की उम्मीद छोड़ दी है, जिनके चिराग बुझ गए हैं, चिराग बुझने का अर्थ है जिनके दिमाग बुझ गए हैं, जिनके दिल बुझ गए हैं, वो हिम्मत हार कर बैठ गए हैं। हम ऐसे लोगों के बुझे चिरागों में, हम ऐसे लोगों के बुझे दिमागों में उम्मीद की नई ज्योति जलाएँगे। यहाँ पर किस तरह की नई ज्योति जलाएँगे? उम्मीद की नई ज्योति जलाएँगे। रोको मत, आगे बढ़ने दो आज़ादी के परवानों को, हम मातृभूमि की सेवा में अपना सर्वस्व चढ़ाएँगे। तो इन पंक्तियों में कवि कहना चाहता है कि बच्चे ये कह रहे हैं कि हमें रोको मत, हमें आगे बढ़ने दो, हम आज़ादी के परवाने हैं। अब आज़ादी के परवानों का अर्थ क्या होता है बच्चों? आज़ादी के परवानों का अर्थ है कि वह लोग जो देश के लिए अपनी जान भी देने को तैयार रहते हैं। मगर बच्चों, हमें तो आज़ादी मिले बहुत बहुत सारे साल हो गए हैं, तो अब हम किस आज़ादी की बात कर रहे हैं? हम आज़ाद तो हो गए हैं, मगर हमारी मातृभूमि अभी भी हमारी, हमारे देश में बहुत गरीबी है और यहाँ पर बहुत अज्ञानता है। हमारे यहाँ पर धर्म के नाम पर बहुत भेदभाव भी होता है। तो बच्चों, यहाँ पर कवि गरीबी से और अज्ञानता से आज़ादी के लिए बात कर रहा है। तो यहाँ पर बच्चे कह रहे हैं कि हमें रोको मत, हमें आगा, हम, हमें आगे बढ़ने दो, हम आज़ादी के परवाने हैं, हम अपने देश के लिए कुछ भी कर सकते हैं, हम मातृभूमि की सेवा में अपना सर्वस्व चढ़ाएंगे। हम अपनी मातृभूमि की सेवा में, मातृभूमि का अर्थ होता है बच्चे, बच्चों, वह भूमि जहाँ पर हमने जन्म लिया है, हम उस भूमि के लिए, उस देश के लिए अपना सब कुछ बलिदान करने के लिए तैयार हैं। हम उन वीरों के बच्चे हैं जो दिल से बिल्कुल सच्चे थे। हम उनका मान बढ़ाकर ही अब उनका कुछ कर्ज चुकाएंगे। हम उन वीरों के बच्चे हैं। Ramnaresh Tripathi जी यहाँ पर कहना चाहते हैं कि हम महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, लाला लाजपत राय जैसे वीर पुरुषों के बच्चे हैं। हम ऐसे शहीदों के, क्रांतिकारियों के बच्चे हैं जो दिल से बिल्कुल सच्चे थे। जिन इन वीरों के जो दिल थे बिल्कुल साफ थे। हम अब इन क्रांतिकारियों के, जिन्होंने हमारी देश के लिए आज़ादी, देश की आज़ादी के लिए अपने जान भी न्यौछावर कर दी, हम उनका कर्ज कैसे चुकाएं? तो हम उनका मान कैसे बढ़ाएं? तो हम शिक्षित होकर और अपने देश के विकास के लिए, उसकी उन्नति के लिए उसमें अपना योगदान देकर ही ऐसे लोगों का मान बढ़ाएंगे और उनका कुछ कर्ज चुकाएंगे। तो बच्चों, Ramnaresh Tripathi जी द्वारा लिखी यह कविता संकल्प हमें यह सिखाती है कि हमें, हम बच्चों को शिक्षित विद्यालय में जाकर शिक्षा ग्रहण करनी चाहिए, हमें एक शिक्षित नागरिक बनना चाहिए और अपनी देश की विकास और उन्नति के लिए अपना योगदान देना चाहिए। तो बच्चों, मैं अब आपसे आपको अलविदा करता हूँ और मुझे आशा है कि आपको यह कविता अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी।